सर दरसल बात यह है कि पिछली कंपेनी में सब बस लेते थे बदले में देते कुछ भी नहीं थे तो दोस्तों आज हम जानेंगे रजनी कांड एपिसोड वन सीने प्राइम की वेब सिरिस के स्टोरी के बारे में इस वेब सिरिस के स्टार्टिंग में दिखाया गया है एक हैंसम डैशिंग बॉस की उसके कंपनी में एंट्री होती है जैसे ही वो ओफिस में आता है ओफिस की सबी लड़किया खड़ी हो जाती है और उसके होटनेस को देखकर घायल हो जाती है उसी में से एक लड़की दिशा और उसकी सहली होती है जो कहती है बॉस की बीवी कितनी लखी है उसको इतना होट पती मिला है तो दिशा कहती है हाँ सही कहा तुने बॉस बहुत होट है हमेशा गरम रहते है मेरा मतलब हमेशा गुसे में रहते है तो उसकी सहली कहती है तो रहने दिना मुझ पर कभी गुस्सा बरसा के देखिए सारा गुस्सा अपने अंदर ले लूँगी उसी वक्त आफिस का प्यून वहां आता है और अपनी भद्दिशी सकल लेकर कहता है दिशा मैडम आपको बॉस ने केबिन में बुलाया है और दिशा बॉस के केबिन में जाती है तो बॉस उस पे गुस्सा हो जाता है और बहुत सुनाता है कहता है तुमें पता था ना वो प्रोजेक्ट मेरे लिए कितना इंपोर्टन था फिर भी तुमने उसे जाने दिया दिमाग कहा रहता है तुमारा पर दिशा सिर्फ बॉस को देखकर खो जाती है और उसके बॉस के बोलने पर कोई ध्यान नहीं होता बॉस कहता है निकलो यहां से और जो इंटर्विव के लड़की आई है उन्हें के करके अंदर बेजो फिर दिशा बाहर जाकर इंटर्विव के लिए लड़कीों का नाम लेती है उसमें से एक लड़की रजनी होती है रजनी की एंटर्विव एकदम होट होती है रजनी अपने बड़े-बड़े अवजार लेकर बॉस के केबिन में जाती है बॉस जैसे ही उसे देखता है तो उसकी लेने की सोच लेता है बॉस रजनी से कहता है काफी बड़ी-बड़ी कमपणियों में जॉब किया है आपने फिर जॉब सुइच क्यों करना चाहती हूँ तो रजनी कहती है कि वहाँ सब लेते थे पर देते कुछ खास नहीं थे बॉस कहता है मैं समझा नहीं क्या मतलब है तुमारा रजनी कहती है मेरा मतलब है कि मुझसे वहाँ काम बहुत लेते थे पर सैलेरी कम देते थे तो boss कहता है यहां हमारे company में salary की क्या expectation है आपके तो रजनी मन में सोचती है यह job बहुत जरूरी है क्योंकि मेरा नल्ला पती कोई काम नहीं करता बस रात में लेने का काम करता है उसको तो मज़ा आता है पर मुझे घर चलाने का tension होता है कैसे भी करके यह job मुझे हासिल करना होगा चाहे इसके लिए मुझे boss के नीचे सोना क्यों न पढ़ जाए तो boss कहता है आप अभी जाओ दूसरे भी लड़किया आये है interview के लिए उसके बाद अगर आपका selection होता है तो हम आपको inform कर देंगे पर रजनी boss से कहती है कि यह job मुझे ही चाहिए आप मेरे लिए job के दर्वाजे खोल दीजिए मैं आपके लिए जन्नत के दर्वाजे खोलती हूँ ऐसा कहकर रजनी अपनी साड़ी उपर कर लेती है और boss के होश उड़ जाते है पर boss कुछ करे उसके पहले भद्दे मुवाला प्यून वहाँ चाहे लेकर आजाता है तो boss की सटक जाती है boss उसे बहुत गालिया देता है कहता है जब तुझे पता है मैं कैबिन में हूँ तो नॉक करके क्यों नहीं आता इसके बाद अगर तु बिना नॉक किये मेरे कैबिन में आया तो तेरे जी में टर्बूज डाल कर फोड़ दूँगा फिर प्यून वहाँ से निकल जाता है और कहता है ये भड़वा साला बहुत गर्मी दिखा रहा है लगता है बड़े साब को इसके कारणा में बताने पड़ेंगे फिर जब वो इसके जी में छटरी डाल कर खोलेंगे तब इसको समझ में आएंगी इसके आवकात क्या है फिर केबिन में बॉस रजनी को नीचे जुका कर अपना केला उसके मूं में देता है बॉस का गाउरान केला देखकर रजनी हैरान हो जाती है और कहती है बापरे बहुत मजबूत केला है आपका फिर बॉस उसे केला खिलाता है और टेवल से लेकर खुर्ची तक हाथ पर उठा कर सारी पोजिशन में रजनी की लेता है तो रजनी भी कहती है कि सच में आपके घोडे में बहुत दम है बॉस कहता है हाँ दम तो बहुत है पर वैसा मैदान भी तो चाहिए जिससे मैं अपने घोडे का दम दिखा सकूँ फिर रजनी कहती है मेरे पास ऐसा मैदान है जिसकी कोई लिमिट नहीं है आप अपना घोडा कितनी भी तेजी से दोड़ा सकते है ये सुनकर बॉस उसको और एक शॉट लगाता है फिर रजनी का काम खत्म हो जाता है और वो कहती है कि मेरा हो गया पर अगर आपको करना है तो एक राउंड और मार लो पर बॉस कहता है तुम चली जाओ और कल सुबह मेरे केविन में टाइम पर रिपोर्ट करना पर वहाँ भड़वा पियून CCTV पर बॉस और रजनी का खेल देखकर हाथ से अपनी भेंडी हिलाते रहता है और उस फुटेज को पेंडराव में सेव कर लेता है और बागड विल्ली की तरह हसता है फिर रजनी अपने घर जाती है तो उसका नल्ला पती कहता है क्या हुआ जौब मिल गया क्या तो रजनी कहती हाँ तो उसका नल्ला पती कहता है Congratulations चलो करते हैं एक round session तो रजनी कहती है कि मैं ठक गई हूँ सो जाओ जैसे कि आपको पता है रजनी को बॉस ने कितना ठकाया होता है फिर रजनी के सोने के बाद दरवाजे के नीचे से एक लिफाफा आता है जिसमें एक pain drive और एक later होता है जिसमें लिका होता है ये वीडियो अकेले में देखना मैं आपका शुप चिन तक हूँ और इसी के साथ episode 1 खतम हो जाता है तो दोस्तों कैसे लगे आपको ये story अगर पसंद आई तो like जरूर कीजिए और channel को subscribe कीजिए धन्यवाद